Hello everyone, welcome to Academics for CSE. This is Pranay Kumar Singh. Friends, आज हम लोग बिहार Economic Survey 2022-23 से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस करेंगे। देखिए, बिहार Economic Survey से रिलेटेड दो टॉपिक को पूर्व में ही डिस्कस किया जा चुका है, यानी कि बिहार Economic Survey से रिलेटेड चैप्टर नंबर वन टू लेकर चैप्टर नंबर सेवन तक इसे दो सेशन के अंतर्गत पूर्व में डिस्कस किया जा चुका है। आज हम लोग मुख्य रूप से पार्ट थ्री के अंतर्गत शेष जो बचे हुए टॉपिक है उसे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखिए, चैप्टर नंबर जो एट है वह एनर्जी से रिलेटेड है। एनर्जी सेक्टर के अंतर्गत जो पहला और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है वह है कि प्रति व्यक्ति बिजली खपत बिहार में तीन सौ उनतीस किलोवाट प्रति घंटा हो गई है और यह जो तीन सौ उनतीस किलोवाट प्रति घंटा है वह 2017-18 की तुलना में 17.5% की वृद्धि हुई है। यानी कि जो 2017-18 ईस्वी में जो मात्र दो सौ बत्तीस सॉरी जो मात्र 280 किलोवाट प्रति घंटा थी वह 2021-22 ईस्वी में बढ़कर तीन सौ उनतीस किलोवाट प्रति घंटा हो गई है। 2021-22 ईस्वी में यदि बिहार में बिजली की अनुमानित चरम मांग को देखा जाए तो वह 6475 मेगावाट थी, जो कि 2017-18 ईस्वी की अनुमानित मांग जो 2017-18 ईस्वी में थी वह 4965 मेगावाट थी। इसमें तीस दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि देखने को मिली है। यानी कि जो 2021-22 ईस्वी में बिहार में बिजली की अनुमानित चरम मांग जो थी वह 6475 मेगावाट थी, वह 2017-18 की 4965 मेगावाट की तुलना में तीस दशमलव चार प्रतिशत ज़्यादा है। तो देखिए, यदि हम लोग ग्राफ के माध्यम से इसे समझने का प्रयास करें तो देखिए 2017-18 ईस्वी में बिहार में प्रति व्यक्ति जो बिजली की खपत थी वह मात्र 280 किलोवाट प्रति घंटा थी और यह 311 किलोवाट प्रति घंटा हो जाता है 2018-19 ईस्वी में। और यदि 2019-20 ईस्वी की बात करें तो 332 किलोवाट प्रति घंटा प्रति व्यक्ति बिजली की मांग थी 332 किलोवाट प्रति घंटा 2019-20 ईस्वी में, और यह 2021-22 ईस्वी में बढ़कर तीन सौ उनतीस किलोवाट प्रति घंटा हो जाती है बिजली की मांग। और यदि बिजली की चरम मांग की बात करें तो देखिए 2017-18 ईस्वी में 4965 मेगावाट बिजली की चरम मांग थी, जो 2021-22 ईस्वी में बढ़कर 6475 मेगावाट हो जाता है। अब हम लोग यदि नेक्स्ट पॉइंट को डिस्कस करें तो देखिए आखिर कौन-कौन से ऐसे ज़िले हैं जिन ज़िले में बिजली की मांग सर्वाधिक देखने को मिली है। तो देखिए, बिजली की सर्वाधिक खपत वाले यदि तीन जिलों की बात करें यदि तीन जिलों की बात करें तो सर्वाधिक बिजली की खपत देखने को पटना जिला में मिली है। उसके बाद जो दूसरे नंबर पर है वह गया जिला है, और तीसरे नंबर की यदि बात करें तो तीसरे नंबर पर बिजली की सर्वाधिक मांग मुजफ्फरपुर जिले में देखने को मिली है।
और बिजली की सबसे कम यानी कि न्यूनतम खपत वाले यदि तीन जिले की बात करें तो वह है शेखपुरा, अरवल और शिवहर। ये तीन जिले ऐसे हैं जहां की बिजली की सबसे कम खपत देखने को मिली है, शेखपुरा, अरवल और शिवहर। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वह है बिजली की मांग में सर्वाधिक वृद्धि। देखिए, लखीसराय बिहार का एकमात्र ऐसा जिला है जहां की बिजली की मांग में सर्वाधिक वृद्धि देखने को मिली है, जो कि 19 प्रतिशत पिछले वर्ष की तुलना में 19 प्रतिशत ज़्यादा बिजली की मांग लखीसराय जिले में देखने को मिली है। इसके बाद दूसरे नंबर पर कटिहार जिला है, जिसमें कि 12 प्रतिशत सर्वाधिक मांग देखने को मिली है। और यदि तीसरे नंबर की बात करें तो तीसरे नंबर में शिवहर जिला है, जहां की ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत वृद्धि हुई है बिजली की मांग में पिछले वर्ष की तुलना में। <coughs> सॉरी, तो देखिए, यदि बिजली की मांग में सर्वाधिक वृद्धि की बात करें तो पहला नंबर पर है लखीसराय जिला, जहां की 19 प्रतिशत वृद्धि देखने को मिली है। दूसरा नंबर पर है कटिहार जिला, जहां की 12 प्रतिशत वृद्धि देखने को मिली है। और तीसरे नंबर की बात करें तो वह शिवहर जिला है, जहां की ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत बिजली की मांग सर्वाधिक देखने को मिली है। अब हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं कि बिजली की मांग में सर्वाधिक कमी वाले तीन जिले कौन-कौन हैं। देखिए, यदि पिछले वर्ष की Economic Survey, यदि 2021-22 की Economic Survey की हम लोग बात करें तो पटना जिला बिहार का एकमात्र ऐसा जिला था जहां की बिजली की मांग में कमी देखने को मिली थी। लेकिन यदि हम लोग 2022-23 की बिहार की Economic Survey की बात करें तो औरंगाबाद जिला में चार दशमलव आठ प्रतिशत बिजली की मांग में पिछले वर्ष की तुलना में कमी देखने को मिली है। और दूसरे नंबर पर है नालंदा जिला, जहां की चार दशमलव एक प्रतिशत प्रीवियस ईयर की तुलना में चार दशमलव एक प्रतिशत बिजली की मांग में कमी देखने को मिली है। इसी प्रकार से तीसरे नंबर पर है जो कि कैमूर जिला है, जहां की तीन दशमलव एक प्रतिशत बिजली की मांग में कमी देखने को मिली है। और यदि चौथे नंबर की बात करें तो वह गया जिला है, जहां की पिछले वर्ष की तुलना में एक दशमलव तीन प्रतिशत बिजली की मांग में कमी देखने को मिली है। नेक्स्ट पॉइंट है 2021-22 में बिजली की उपलब्ध क्षमता, यानी कि बिहार में बिजली की उपलब्ध क्षमता 2021-22 ईस्वी में कितनी थी, तो इसका आंसर है सात हज़ार सात सौ पचासी मेगावाट बिहार में बिजली की उपलब्ध क्षमता थी वर्ष 2021-22 ईस्वी में। और जो यदि Economic Survey की बात करें तो देखिए 2024-25 ईस्वी तक ऐसा अनुमानित किया गया है कि बिहार में जो बिजली की कुल उपलब्ध क्षमता होगी वह तेरह हज़ार छः सौ छब्बीस मेगावाट बिजली की कुल उत्पादन क्षमता अनुमानित उत्पादन क्षमता होगी वर्ष 2024-25 ईस्वी तक बिहार में। यानी कि वर्तमान समय में बिहार में बिजली की उपलब्ध क्षमता की बात करें तो है सात हज़ार सात सौ पचासी मेगावाट। और यदि वर्ष 2024-25 ईस्वी तक अनुमानित कुल उपलब्ध क्षमता की बात करें, यानी कि अनुमान लगाया गया है कि वर्ष 2024-25 ईस्वी तक बिहार में बिजली की कुल उपलब्ध क्षमता तेरह हज़ार छः सौ 26 मेगावाट होगी। अब हम लोग कुछ कुछ महत्वपूर्ण जल विद्युत परियोजनाएं के देख लेते हैं। तो देखिए, कोसी जल विद्युत केंद्र है, इसके तहत 4.8 मेगावाट की चार इकाइयां स्थापित की गई हैं, जहां से बिजली की जो कुल उत्पादन हो रहा है वह 19.9 मेगावाट बिजली का कुल उत्पादन किया जा रहा है कोसी जल विद्युत केंद्र कटैया बीरपुर के अंतर्गत। दूसरा है पूर्वी गंडक नहर जल विद्युत परियोजना, इसके अंतर्गत जो बिजली का कुल उत्पादन किया जा रहा है वह है 15.0 मेगावाट, यानी कि आप कह सकते हैं कि 15 मेगावाट बिजली का कुल उत्पादन किया जा रहा है पूर्वी गंडक नहर जल विद्युत परियोजना के द्वारा। तीसरा है सोन पश्चिमी लिंक नहर जल विद्युत परियोजना, इसके अंतर्गत 6.6 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जा रहा है। नेक्स्ट और महत्वपूर्ण है ढेलाबाग जल विद्युत परियोजना, जो कि रोहतास जिले में स्थित है, इसके अंतर्गत एक मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जा रहा है। इसके बाद है त्रिवेणी लिंक नहर जल विद्युत परियोजना, जो कि पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है, इसके अंतर्गत तीन मेगावाट जल विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है। इसी प्रकार से नासरीगंज जल विद्युत परियोजना रोहतास जिले में अवस्थित है, इसके अंतर्गत एक मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जा रहा है। नेक्स्ट है सेवारी जल विद्युत परियोजना, यह भी रोहतास जिले में स्थित है। जयनगरा जल विद्युत परियोजना, यह भी रोहतास जिले में स्थित है। सिरखिंडा जल विद्युत परियोजना, यह भी रोहतास जिले में स्थित है। इन सब के अंतर्गत एक एक मेगावाट जल विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है। देखिए, जितने भी जो जल विद्युत परियोजनाएं हैं उसे आप लोग याद कर लीजिएगा, क्योंकि bpsc के जो प्रारंभिक परीक्षा आयोजित की जाती है उसमें से किसी भी जल विद्युत परियोजना को पूछा जा सकता है। नेक्स्ट और महत्वपूर्ण है निर्माणाधीन अति लघु जल विद्युत परियोजनाएं। हाँ, एक पॉइंट और, जो लघु जल विद्युत परियोजनाएं हैं, लघु जल विद्युत परियोजनाओं के द्वारा टोटल चौवन दशमलव तीन मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जा रहा है। यानी कि सपोज यदि प्रश्न पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में कि लघु जल विद्युत परियोजना के अंतर्गत बिहार में कुल कितनी विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है, कुल कितनी मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा चौवन दशमलव तीन मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जा रहा है लघु जल विद्युत परियोजना के अंतर्गत। नेक्स्ट पॉइंट है अति लघु जल विद्युत परियोजनाएं, यानी कि बिहार में निर्माणाधीन अति लघु जल विद्युत परियोजनाएं कौन कौन सी हैं। तो पहला है बलिदाद जल विद्युत परियोजना जो कि अरवल जिला में स्थित है। दूसरा है देहरा जल विद्युत परियोजना बिहार के औरंगाबाद जिला में स्थित है। सिपहा जल विद्युत परियोजना यह भी औरंगाबाद जिला में स्थित है। तेजपुरा जल विद्युत परियोजना यह भी औरंगाबाद जिला में स्थित है। इसी प्रकार से अमेठी जल विद्युत परियोजना, नटवर जल विद्युत परियोजना, पहरामा जल विद्युत परियोजना और रामपुर जल विद्युत परियोजना, ये जो चारों जल विद्युत परियोजनाएं हैं वह बिहार के रोहतास जिले में स्थित है।
राजापुर जल विद्युत परियोजना है वह सुपौल जिला में स्थित है और इसके अलावा बड़बल जल विद्युत परियोजना और मठौल जल विद्युत परियोजना दो ऐसी जल विद्युत परियोजनाएँ हैं जो कि बिहार के पश्चिम चंपारण जिले में अवस्थित है। इन यदि अति लघु जल विद्युत परियोजना की बात करें तो देखिए, लघु जल विद्युत परियोजना के अंतर्गत बिहार में चौवन दशमलव तीन मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जा रहा था। तो वहीं अति लघु जल विद्युत परियोजना के अंतर्गत बिहार में जो कुल बिजली का उत्पादन किया जा रहा है वह है नौ दशमलव तीन मेगावाट बिजली का उत्पादन अति लघु जल विद्युत परियोजना के अंतर्गत किया जा रहा है। अब इसके साथ साथ हम लोग कुछ अन्य महत्वपूर्ण जल विद्युत परियोजना की यदि बात करें तो पहला इसमें महत्वपूर्ण है महानद महानंदा नदी बेसिन। महानंदा नदी बेसिन के अंतर्गत कुल चार जल विद्युत परियोजनाओं का निर्माण किया जा रहा है, जिसमें से पहला है सोनापुर जल विद्युत परियोजना जो कि पूर्णिया जिले में स्थित है। दूसरा है बसंतपुर जल विद्युत परियोजना जो कि अररिया जिला में स्थित है। तीसरा है रूपाधार जल विद्युत परियोजना जो कि किशनगंज जिला में स्थित है। और चौथा दालखोला जल विद्युत परियोजना, यह भी किशनगंज जिले में ही स्थित है। आप लोग इन सभी जो जल विद्युत परियोजनाएँ हैं इसे आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपने नोटबुक में नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है बूढ़ी गंडक नदी बेसिन के अंतर्गत बिहार के पूर्वी चंपारण और मोतिहारी दो ऐसे जिले हैं जहां की जल विद्युत परियोजनाओं का निर्माण बूढ़ी गंडक नदी बेसिन के अंतर्गत किया गया है, जिसमें से जो पहला है वह है रघुनाथपुर जल विद्युत परियोजना, यह बिहार के पश्चिम चंपारण जिले में अवस्थित है। <coughs> सॉरी। और दूसरा है बड़ा गोविंदपुर जल विद्युत परियोजना, यह बिहार के मोतिहारी जिले में अवस्थित है। तीसरा है गंडक नदी बेसिन के अंतर्गत बिहार के पश्चिम चंपारण जिले में दो जल विद्युत परियोजनाओं का निर्माण किया गया है, जिसमें पहला है बेतिया जल विद्युत परियोजना और दूसरा है बघा जल विद्युत परियोजना। ये जो दोनों जल विद्युत परियोजनाएं हैं वह बिहार के पश्चिम चंपारण जिले में अवस्थित है, तो आप लोग इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट यदि अब हम लोग चैप्टर नाइन चैप्टर नाइन की बात करें तो यह जो चैप्टर नंबर नाइन है इसका संबंध ग्रामीण विकास यानी कि रूरल डेवलपमेंट से रिलेटेड है। चैप्टर नंबर नाइन वह रूरल डेवलपमेंट से रिलेटेड है। इसके अंतर्गत यदि हम लोग पहला और महत्वपूर्ण टॉपिक की बात करें तो देखिए, पहला टॉपिक इसमें है कि वर्ष 2017-18 ईस्वी से लेकर वर्ष 2021-22 ईस्वी तक ग्रामीण विकास पर बिहार सरकार ने औसतन 10 प्रतिशत खर्च किया। यानी कि बिहार के संपूर्ण बजट, सपोज करते हैं कि बिहार का जो संपूर्ण बजट है वह सौ रुपये का बिहार सरकार का बजट है। बिहार सरकार ने बजट में यदि कुल सौ रुपये खर्च करने का प्रावधान किया है तो उसके अंतर्गत जो दस प्रतिशत खर्च कर रहा है, यानी कि ये दस प्रतिशत का मतलब हुआ दस रुपया जो बिहार सरकार खर्च कर रही है वह ग्रामीण विकास पर बिहार सरकार दस रुपये अपने बजट का खर्च करे। यानी कि आप कह सकते हैं कि बिहार सरकार अपनी संपूर्ण बजट का औसतन 10 प्रतिशत खर्च कर रही है ग्रामीण विकास पर। इसके अंतर्गत नेक्स्ट महत्वपूर्ण टॉपिक है, वह है जीविका परियोजना। देखिए, यह जो जीविका परियोजना है वह ग्रामीण विकास मंत्रालय का भाग है। सपोज यदि एग्जाम में प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि बिहार सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया जीविका कार्यक्रम किस मंत्रालय का भाग है, किस मंत्रालय का भाग है जीविका कार्यक्रम, तो इसका आंसर हो जाएगा ग्रामीण विकास मंत्रालय का। एक और प्रश्न इससे संबंधित बनता है कि जो जीविका कार्यक्रम है इसे वर्ल्ड बैंक के सहयोग से बिहार सरकार ने प्रारंभ किया है। नेक्स्ट टॉपिक है कि वर्ष 2007 ईस्वी में इस जीविका कार्यक्रम को बिहार सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा कि वर्ष 2007 ईस्वी में बिहार सरकार ने जीविका कार्यक्रम को वर्ल्ड बैंक के सहयोग से ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंतर्गत प्रारंभ किया है। नेक्स्ट पॉइंट है, सितंबर 2022 ईस्वी तक दस दशमलव तीन पाँच लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप का निर्माण कर दिया गया है बिहार में। इसी के अंतर्गत जो नेक्स्ट और महत्वपूर्ण टॉपिक है वह है दीदी की नर्सरी योजना। देखिए, यह जो दीदी की नर्सरी योजना है इस कार्यक्रम का भी क्रियान्वयन जीविका दीदियों द्वारा ही किया जा रहा है। तो इस दीदी की नर्सरी योजना के अंतर्गत टोटल चार सौ तिरासी पौधशाला का निर्माण किया जाना था। दीदी की नर्सरी योजना के अंतर्गत यदि बात करें तो टोटल चार सौ तिरासी पौधशाला का निर्माण किया जाना था। इस चार सौ तिरासी पौधशाला के अंतर्गत दो सौ बत्तीस पौधशाला ऐसे थे जिसका निर्माण ministry of forest and climate change पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा 232 पौधशाला का निर्माण किया जाना था। और इसके अलावा जो शेष दो सौ इक्यावन पौधशाला का निर्माण मनरेगा कार्यक्रम के अंतर्गत किया जाता है। यानी कि जीविका दीदियों द्वारा जो दीदी की नर्सरी योजना है इसके अंतर्गत जो टोटल चार सौ तिरासी पौधशाला का स्थापित किया जाना था, इसके अंतर्गत जो दो सौ बत्तीस पौधशाला का निर्माण पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा किया जा किया जाना था और इसके अलावा जो दो सौ इक्यावन पौधशाला थे इसका निर्माण मनरेगा कार्यक्रम के अंतर्गत किया जाना है। नेक्स्ट पॉइंट है बिहार में पंचायती राज संस्थाओं का अवलोकन। तो देखिए, यदि बिहार में पंचायती राज संस्थाओं की अवलोकन या पंचायती राज संस्थाओं पर हम लोग एक नज़र डालें तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जिला परिषद की। तो बिहार में टोटल अड़तीस जिला परिषद हैं। पंचायत समिति की यदि बात करें तो 533 बिहार में पंचायत समितियां हैं। इसी प्रकार से यदि ग्राम पंचायत की बात करें तो बिहार में टोटल आठ जीरो पाँच आठ यानी कि आठ हज़ार अट्ठावन ग्राम पंचायत हैं बिहार में। इसी प्रकार से यदि ग्राम पंचायत सदस्य की बात करें तो एक लाख नौ हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस ग्राम पंचायत सदस्य हैं। और यदि पंचायत समिति सदस्य की बात करें तो एक लाख दस हज़ार चौरानवे, सॉरी ग्यारह हज़ार चौरानवे टोटल ग्राम पंचायत समिति सदस्य हैं बिहार में। देखिए इसमें से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण तीन है कि बिहार में जिला परिषद कितने हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा अड़तीस। पंचायत समिति कितने हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच सौ तैंतीस। ग्राम पंचायत कितने हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा आठ हज़ार अट्ठावन। ये तीनों काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो आप लोग इसे याद कर लीजिएगा। इसके अलावा जो नेक्स्ट पॉइंट है वह है पंचायती राज संस्थानों के तीनों स्तरों पर धनराशि का वितरण, यानी कि पंचायती राज संस्थानों के तीनों स्तर पर जितने भी राशि खर्च की गई हैं उनमें यदि चौदहवां एवं पंद्रहवां वित्त आयोग की बात करें तो देखिए पंचायत समिति पर वित्त आयोग द्वारा जो सिफारिश किया गया था उसका नौ दशमलव एक आठ प्रतिशत राशि खर्च की गई है बिहार सरकार द्वारा पंचायत समिति पर। और यदि ग्राम पंचायत पर टोटल जो खर्च की गई है वह है चौरासी दशमलव चार चार प्रतिशत। इसी प्रकार से जिला परिषद पर जो राशि खर्च की गई है वह छः दशमलव तीन आठ प्रतिशत राशि बिहार सरकार द्वारा वित्त आयोग द्वारा जो राशि प्रदान की गई है उसका खर्च किया गया है छः दशमलव तीन आठ प्रतिशत राशि जिला परिषद पर। इसी प्रकार से यदि पांचवा एवं छठा राज्य वित्त आयोग की बात करें, देखिए अभी हम लोग बात किए थे चौदहवां एवं पंद्रहवां वित्त आयोग, यह जो वित्त आयोग है या केंद्रीय वित्त आयोग की बात की जिसका वर्णन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 280 में किया गया है। और अब हम लोग बात करते हैं राज्य वित्त आयोग। तो देखिए जो छठा राज्य वित्त आयोग है इसकी सिफारिशों के अनुसार बिहार सरकार ने पंचायतों पर अस्सी दशमलव नौ छः प्रतिशत राशि खर्च किया है। बिहार सरकार द्वारा ग्राम पंचायत पर खर्च किया गया है अस्सी दशमलव नौ छः प्रतिशत। इसी प्रकार से तेरह दशमलव तीन एक प्रतिशत राशि बिहार सरकार द्वारा खर्च किया गया है पंचायत समिति पर, और पाँच दशमलव सात तीन यानी कि लगभग लगभग छः प्रतिशत राशि खर्च किया गया है बिहार सरकार द्वारा जिला परिषद पर। नेक्स्ट अब हम लोग यदि बात करें तो वह है बिहार में पंचायती राज संस्थाओं को केंद्र सरकार से प्राप्त पुरस्कार। देखिए भारत सरकार के पंचायती राज मंत्रालय ने निम्नलिखित ग्राम पंचायतों एवं पंचायत समितियों एवं जिला परिषदों को उनके सराहनीय कार्य के लिए राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2021 प्रदान किए हैं। यानी कि बिहार भारत सरकार के पंचायती राज मंत्रालय ने बिहार के निम्नलिखित ग्राम पंचायतों को राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया है। इसके अंतर्गत जो पहला पुरस्कार है वह है दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार वर्ष 2021। इसे जिला परिषद के लिए नालंदा जिला को प्रदान किया गया है। और यदि पंचायत समिति की बात करें तो देखिए रोहतास जिला का है अकोढ़ी गोला, दूसरा है गया जिला का गया सदर, तीसरा है गया जिला का इमामगंज और चौथा है औरंगाबाद जिला का कुटुंबा पंचायत समिति को दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है। नेक्स्ट पुरस्कार है नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार, यानी कि यह जो पुरस्कार है वो सिर्फ और सिर्फ ग्राम सभा को प्रदान किया जाता है। तो यदि ग्राम सभा के लिए इस पुरस्कार की बात करें तो देखिए सीतामढ़ी जिले के बघाडी ग्राम पंचायत को नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। और तीसरा है बाल हितैषी ग्राम पंचायत पुरस्कार वर्ष 2021, इसे भी नालंदा जिला के कोसियामा ग्राम पंचायत को यह पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान। देखिए यह जो लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान है यह मुख्य रूप से बिहार सरकार द्वारा चलाई गई एक स्वच्छता संबंधी कार्यक्रम है। इस जो अभियान है इसका संबंध किससे है तो स्वच्छता से संबंधित है लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान। सात निश्चय पार्ट दो के अंतर्गत राज्य सरकार ने स्वच्छ गांव समृद्ध गांव का संकल्प लिया है। इसी लक्ष्य की प्राप्ति के लिए मंत्रिमंडल ने सितंबर 2021 ईस्वी में लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के दूसरे चरण को प्रारंभ किया है। यानी कि सपोज एग्जाम में प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के दूसरे चरण जो सेकंड फेज था इसका प्रारंभ कब किया गया, तो इसका आंसर हो जाएगा सितंबर 2021 ईस्वी में। यह जो अभियान है इसे वर्ष 2021-22 ईस्वी में प्रारंभ किया गया और इसका जो टारगेट है वह है वर्ष 2024-25 ईस्वी, यानी कि वर्ष 2024-25 ईस्वी में जो लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान का दूसरे चरण है इसे समाप्त कर दिया जाएगा या फिर अगले चरण यानी कि जो थर्ड फेज होगा उसके लिए इस स्कीम को रिन्यू कर दिया जाएगा। इसके अंतर्गत टोटल जो खर्च का प्रावधान किया गया है यानी कि टोटल जो वित्तीय उपलब्धता की गई है वह सात हज़ार दो सौ सतासी दशमलव तीन छः करोड़ रुपया है। पंद्रहवें वित्त आयोग द्वारा जो अनुशंसित अनुदानों से भी पंद्रह सौ ग्यारह दशमलव चार पाँच यानी कि आप कह सकते हैं कि लगभग लगभग पंद्रह सौ बारह करोड़ रुपया इस लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान को वित्त आयोग द्वारा भी प्रदान किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट अब हम लोग बात करें तो वह है सतत जीविकोपार्जन योजना। देखिए सतत जीविकोपार्जन योजना को बिहार सरकार ने 5 अगस्त 2018 ईस्वी को प्रारंभ किया। इस योजना को प्रारंभ करने का मुख्य उद्देश्य था जो लघु व्यवसाय में जो लोग भी शामिल थे उन्हें साठ हज़ार रुपया से लेकर एक लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता राशि उपलब्ध करवाना इस योजना का मुख्य लक्ष्य है। यानी कि सतत जीविकोपार्जन योजना को 5 अगस्त 2018 ईस्वी को प्रारंभ किया गया। और दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट है कि इसके अंतर्गत जो सहायता राशि प्रदान की जाती है वह साठ हज़ार रुपया से लेकर अधिकतम एक लाख रुपया तक की सहायता राशि सतत जीविकोपार्जन योजना के अंतर्गत प्रदान की जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है सोलर स्ट्रीट लाइट योजना। देखिए यह जो सोलर स्ट्रीट लाइट योजना है वह बिहार सरकार के सात निश्चय पार्ट टू का एक महत्वपूर्ण भाग है। इस स्कीम के अंतर्गत बिहार के हर वार्ड में सॉरी, इस स्कीम के अंतर्गत बिहार के हर वार्ड हर वार्ड में 10 सोलर लाइट योजना 10 सोलर लाइट लगाने का निश्चय किया गया है।